विधान सभा चुनाओं को लेकर सभी राजनीतिक दल जी जान से प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं इसे कड़ी में लोजपा सुपीमो चिराख पास्वान सहरसा पांचे जहां उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि जो लोग जाती के अधार पर बाटने की उन्हें आप वोट ना करता हैं अगारा को फिच्वा से लवाने का काम करता हुए जो दुर्गा भग्तों के ऊपर मुंगेर में जाकर गोली तक चलवाने का काम गरता हूए है इसे इनके मंदली को भले रहना चाहिए क्या है इसे बिशाटियों आज आप लोग उसे आग्र कर देखा कर देखा कि अगली सार्थ तारिक हो जो चुनाओं है की आजआ और आंकश कर येग जाती थे कि बिहार में अगर 200 पर्पूली जाती है तो वोगों से अगरिव में जिले के विश्वी विधान सभाज शेत्र में माकपान नेता डॉक्टर कनहया कुमार ने महागडवंदन के राजत प्रत्याश्ची डॉक्टर फयाज एहमत के समर्थन में चुनावी जंसभा को संबोधित किया इस दौरान उन्होंने राज्य सरकार पर जमकर हमला बोला उन् कि जगाने हैं तो दूसरे के याद के लोगों पता रहे हिसे फॉij को रहे फोरस के राजने के लुक्तरी एग क्टेल की दॉडला विल्हाइए यसमूजी दॊली बोलने वाए लोगों के लिए ने हैं आप पाश सूह को आजने के लिए कि यह पांच पार्टियों का कटवंदन है यह पांच पुलिस द्वारा एक नीजी चैनल के पत्रकार अर्णव गौवस्वामी को गिरफतार करने के विरोध में जहानावाद में विद्यारती परिशत के द्वारा जुलूस निकाला गया इस दोरान विद्यारतियों ने महराष्ट के मुख्य मंत्री उद्व ठागरे का पुतला भुका वहीं प्रदर्शन कर रहे है विद्यारतियों ने कहा कि इस मामले में सुप्रीम कोड को आ गया आना चाहिए महराष्ट सरकार का नित्री तुकरता उद्व ठागरे का पुतला धन किया गया यह पुतला धन अर्नाव गोस्वामी के उपर बदले की राजनीती से प्रेडित हो करके जो किया गया है उसको लेकर किया गया है कुछ लोह का एक बड़ा सवाल विद्यारती परदर से पूच इतनाए होती है लेकिन वही राजगर पुलीस 2018 में उसकेस को दर्ज करती है उनीस में बंद करते हैं कि हमारे पास पर्याप सबूत नहीं है पुलिया में मद्दान से पहले डीम और एस्पी ने संयुक्त प्रेस वारता आईजित की दोरान उन्होंने कहा कि साथ नवंबर को बारा बज़ रात के बाद एक साथ पांच लोगों की जमा होने की मनाही है वह उन्होंने कहा कि मद्दाता खुलकर गोड करे मद्दान इर्वाचनकार से जुरे हुए लोग या मद्दाताओं की पंग्तियों को ठोर कर पांच से अधिक व्यक्तियों को एक जगा जवान के शहीद होने की सूचना के बाद पूरे इलाके में शोग की लहर दोर गई आपको पता दे कि कलपा गाउं के निवाशी गोपाज सर्मा सी आर्पिएफ के जवान थे वहीं 36 गर्मिन अक्सलियों के खिलाफ चलाए जारे ऑप्रेशन के दरान इलेक्ट्रोनिक जाल की चपेट में आने से उनकी मौत हो गई जहानवाद जिले के परस भीगाउं में सरक प्रेश वारता आयूजित की इस दोरान उन्होंने कहा कि कटनी के बाद भाड़ी मात्रा में खेतों में अफ्सेश बच जाता जिसे किसान जलाते हैं लेकिन इन्हें जलाने से प्रदूसर्ण के स्तर में काफी बढ़ोतरी होती है इसलिए किसान भाईयों से अनुरोध है कि वे इसका दूसरा उप्योग करें और जरसे कारने का जो ट्रैक्टर में फीफोगर के जा सकता है या बड़ा हावेस्टर है उसे में एक स्ट्रॉम अरेजम लगा करें और जो फसल अफ्सेश से उसको जलाने पर पुनदा पर्तिबंद है इसलिए बार हम लोग से जाता किसा किसी अंगाम का उसके आम लोगों ने ब्लॉक किया था दूसरी बात कि फसल अफ्सेश प्रबंदन है जुक्त कहीं अंजर है इसके की 75% मुदान दिया जा रहा है मतलब कि आपको 25 रुपे, 100 रुपे, 25 रुपे लगाने पर पिज़तर रुपे आपको सर्दार उन्दान दे ठाकरे, ग्रीम मंत्री अनील देशमुक और कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांदी के खिलाब जमकर नारे वाजी की